सब्सक्राइब कर दिया है आपके कंपार्टमेंट के लिए फॉर्म भरने के डेट और इक्जाम का डेट सब कुछ कंफॉर्म हो गया है वैसे हमने आपको पहले ही सब कुछ बता दिया था लेकिन फिर भी वह पहले एक ऑफिसियल नोटीस के भीना हमादूरा मानते हैं तो आज वो फाइनली आ गया है और आपके पास एक सेकंड चांस दो साथ अब को जवाब देने का उसका भी वक्त आ गया उसके स्टार्ट करने सब्ले आपको कुछ चीज़ बता देना चाहती हूं बच्छा कंपार् क्लियर करोगे तो आप नेक्स्ट यर अपना इंप्रूब्मेंट दे सकते हो वोड़ वाले के साथ अब ध्यांप सुनिएगा जिनका कंपार्टमेंट आया है उनके रिजल्ट पे कंपार्टमेंट लिखा होगा उस केस में आपका 10 में आप 2 सब्यक्त में कंपार्टमेंट सकते हो तो 12 में आप एक सब्यक्त में कंपार्टमेंट दे सकते हो इंप्रूब्मेंट जिन बच्चों को देना है उनके रिजल्ट में साफ साफ पास लिखा होना चाहिए अगर आपके रिजल्ट में पास नहीं लिखा है तो आप पास लिखा हुआ है ठीक है तो आप उस कं देने के लिए रिजल्ट पे पास लिखा होना बहुत ज़रूरी है ठीक है इस कंडिशन में टेंथ वाले दो सब्यक्ट में इंप्रूब्मेंट दे सकते हैं ध्याम फे सुनिएगा कभी-कभी ऐसा होगा कि आपका जो मैंस में सब्जेक्ट है उसको ऑप्सिनल में डाल देगा और उप्सिनल को आपके में डौ सब्जेक्ट में डाल देगा और मैस में फेल हो होगँ लेकिन फिर भी आपका ओवर ओर रिजल्ट पास और्jaracle we फेल हो रहे हैं और फिर भी आपका रिजल्ट पास लिखके आया हो ताप इंप्रूब्मेंट की कटेगरी में ही जाते हो ठीक है अब आजा जो नोटिफिकेशन आया हुआ है सब्सक्राइब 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 और सब्सक्राइब है जो एक जो आपके वह रेगुलर का अग्जाम दिया है वह आपके किसमें रियूर को अब करते हैं तो जांव सुनियेगा जो बचीja प्राइवे Ref वाले हैं ठीक है और जो बच्ची स्टूढट वाले हैं प्राइवे हिट टूढेय जो है वो एक फॉर्म उलाइन भर या खुद से अपना और जो बच्ची रेगुलर स्टूडेंट है उनका फॉर्म स्कूल भरेगा और स्कूल आपको कॉंटेक्ट करेगा क्लियर यहां तक देखो अब जो आया हुआ है मैंने बाकी बेसिक बता दिये आपका फॉर्म का स्टार्ट हो चुका है 31 से ठीके में से और 15 जून तक जाएग और जो पढ़ लेते हैं क्या का लिखा हुआ है और एक सब्जेक्ट में कॉन देंगे आपके 12 वाले देंगे अब लिए अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हो अगर प्राइवेट कंडिटेट को दिक्कत होगे तो मुझे कमेंट बता देंगे उनको प्रॉपर लिंक ओपिंग करके दिखा दूंगी ठीक है नेक्स वीडियो में अभी ने तिक आओ यहां पर लिखा हुआ है कि यहां पर अब लिए अब कमपार्टमेंट नहीं हम उसको सप्लिमेंटरी एग्जामिनेशन बोलेंगे एगे एगे लिए अब बोर्ड हैस डिखलेर दारी जर्टें तो ट्वेल टीक है बोथ वीच क्लास फॉर्ट अट शेशन दीश सैल इस्टार्ट जिन बच्चों का डिजल्ट एं उनका जो स्टार्ट होगा फॉर्म 31 में मतलब आज से स्टार्ट हो जाएगा दसमीशन ओफ एलो सी इस दर दन फ्रोध परिक्षा संगम लिंग प्रोवाइड़ेड ऑन दा सी बीसी के विबसाइट पे ही आपको मिलेगा इस लिंग पे जाकि आपको अपना फॉर्म भरना है थर्ड चांस वाले फॉर्स चांस वालों का भी ऑनलाइन ही फॉर्म भरा जाएगा लेकिन वो स्कूल भरेगा वो स्कूल के रिस्पॉनसिबिल्टी है क्लियर अधिशन फॉर्म ऑनलाइन बढा जाएगा सिर्फ वही सप्लिमेंटरी के एक्जाम में बैठेंगे आइडी के नाम पे और पास्वर्ड ओल्रेडी अवेलबल उनके पास अल्रेडी पास्वर्ड है तो वो आपका फॉर्म ऐसे भरने वाले हैं इस वेबसाइट पे जाके ठीक है दा फॉलोइंग इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन में भी रीड अंदर दक अंदर दक अपरोच इस देडी अपने स्कूल को जाके अप्रोच किजे ताकि आपका फॉर्म भर सकें श्कूल आपको इसेल ओसो कॉंटेक्ट आपको कॉंटेक्ट करेंग आपने स्टूडेंट को जिनका कमपार्टमेंट आ गया है और इन इन्फॉर्म देड सेंप्लिमेंट्री एग सब्सक्राइब जिन बच्चों जो बच्चे पास हो गए हैं और फिर भी उनको इंप्रूब्मेंट देना है स्कूल उनको भी सुझट करेगा और सारी इंफॉर्मेशन बताएगा सारी चीज़ें बताएगा यहां तक है दो सब्सक्राइब ले सकते हैं School should submit LOC for all the student placed in the compartment category. School जो है वही आपका LOC भरेगा. जो बच्चे compartment की category में आते हैं. Even if they are unable to contact the student. अगर वो unable हो जाते हैं. अगर school वाले आपको contact नहीं कर पाते हैं किसी region से. तो वो आपके नाम पे LOC भरेंगे. LOC वही देंगे आपके नाम पे. टीके? जो बच्चे का form नहीं भरा जा चुका है किसी region की वाज़े से. विल की is the opportunity to appear in the. उनके पास एक चांस होगा. ठीके? कि वो supplementary का exam दे पाएंगे. क्योंकि ये school का fault होगा भी. ठीके? इट विल भी the responsibility of the school to submit LOC within the ispittulated schedule. मतलब time में रहते हुए आपका LOC का form. LOC submit कर दिया जाए. ठीके? ये school की responsibility है. No request for extension date. किसी भी region की वज़े से अगर आपका form छूटता है, तो आपका no extension, मतलब date को बढ़ाने का request accept नहीं किया जाएगा. by accepting any candidature after the last date is over will be considered. The school shall submit the name of the student in the LOC for the supplementary examination 2024 as the condition of the eligibility. ठीके? eligibility criteria के साथ, school आपका LOC में आपका नाम डालेगा. It is also informed that the student who appeared in the 2022-23, ठीके? जो भी private student है, ठीके? उनका result compartment आया है, they could not also pass in the compartment 2023. फर्स चांस और 24 में उन्होंने board के साथ exam दिया, तो second chance था, अब वो third chance आ गया उनका, जब वो अब अपना compartment का exam देंगे. maximum of three chances, आपको तीन chance मिलता है, first chance, second chance, third chance. ठीके? फर्स चांस अगर आपने 2023 में board दिया, पेल हो गया, compartment दिया, पास नहीं हुए. फिर आपने board के साथ 24 चांस पेपर दिया, पास नहीं हुए. फिर आप थर्ड चांस में पेपर दे रहे हैं, ठीके? अगर आपको कोई भी डिफिकल्टी होती है, तो क्वाइरी रिगार्डिंग दे ओनलाइन सब्मिशन, the IT branch of the concerned regional office can be contacted for the clarification or assistant. The contact detail of the regional office link is here. आप इस link पर जाके अपना query दे सकते ही, क्या problem आ रही है आपको. ठीके? Consolidate mark seat will be issued only the student who result was declared compartment in the board examination 2024 and who will be declared as a past supplementary exam. ठीके? रिजल्ट आपको pass होने के बाद मिल जाएगा. The supplementary examination will be conducted based on the syllabus. आपका जो 12th का syllabus है, उसी बेस पर आपका exam होने वाला है, उसे ज्यादा कुछ नहीं है, improvement performance can be only done by the subject given by the, जो आप लेना चाहते हैं, आपका उसी में improvement आप दे सकते हो. आपका 15 जुलाई को होगा paper, 12th वालों का, और 10th वालों का 15 जुलाई से start हो जाएगा. The date for the download admit card will inform, आपको बता दिये जाएगा, जब आपका date आएगा, eligibility criteria this, schedule for the supplementary exam, 24th, fee structure of the this, detailed approach, copy web, जखो, अब आजो, यहाँ पर सारी चीजे लिखी होई है, क्या-क्या, कैसे-कैसे, कितना fees आपका लगने वाला है, यह आपको पहले बता दिया गया है, मैंने आपको इब बता दिया है, ठीक है, 5th July, चलो आजो भाई, हो गया, ठीक है, चलो, आपको बता दिया जाए, कि जो फॉर्म है, 300 रुपे पर सब्जेक्ट, ठीक हजार रुपे, इस नेपाल वाले स्टूडेंट्स के लिए, और जो बच्चे आउट साइड ऑफ दे इंडिया है, उनका 2,000 रुपे फीज है, ठीक है, 31 तारिक से स्टार्ट हो रहा है, और क्या जा रहा है, डेट, फाइनल आज़ेशन अव लोची, प्लस टू डेज, 17, 6 तक जा रहा है, मतलब 15 तारिक, प्लस दो दो दिन जा रहा है, आपका मंडे, प्लीज सीधा इंस्ट्रक्षन, ठीक है, 17 तक जा रहा है, क्या, आपका फीज पेमिंट करने का, लास देट, दो दो तारिक और मिल रहा है, विद द लेट फीज, अगर आप लेट होते हैं, तो आपको दो हजार उपे करना पड़ेगा, तो सो चो तीन सु देना चाहते हो, या फिर दो हजार देना चाहते हो, अब या आपके ऊपर है, कम्प्लीट डीटेल है, डेट आप दा फाइनल आशन, देस एंड देस, बतलब लेट डेट जो है आपका, 16 तारिक है, खतम हुआ, 15 तारिक तक आपका लास डेट खतम हुआ, 15 तारिक के बाद से, 16 के बाद से स्टार्ट होगा, 16, 17, 18, 19 तक जाएगा आपका, एक्जाम का, सुरी, पेमेंट करने का डेट, ठीक है, आप एले फॉर्म फिल कर लिजे, 15 तारिक ही, आपका लास डेट फॉर्म फिल करने का, अगर आप लेट होते हैं, तो फिर आपको 2000 रुपे पेमेंट करना पड़ेगा, आप कमर की पेटी बान लीजिए, सारी डेट को नोट कर लीजिए, और एक्जाम के तयारी कर लीजिए, 45 दिन अभी भी आपके पास है, All the West.